दिली की सीमा पर चलने किसानों के अंदोलन के छे महीने पूरे हो गए हैं इसे सिलसले में आज किसान संग अठ्णों ने काला दिवस मनाने का एलान किया है फिलाल हम गादीपूर बॉर्डर पर मौझूद है और देखे कुछ इस तरीके की तस्वीरे हैं जहां पर ठुकणों मास्क लगाए हुए हैं तो आधे किसान ऐसे भी हैं जो बिना मास्क के भी घूम रहे हैं हलाकि लोगों से यह अपील की जा रही है कि साफधानी बढ़ते हैं कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करें लेकिन यह जो तस्वीरें निशित तोर पर सवाल भी खड़े करती हैं क्यों सवाल भी खड़े करता है क्योंकि अगर इस तरीके से साफधानी बढ़ती जानी चाहिए वह साफधानी सभी के लिए हैं लेकिन मुझे आधे लोग अगर हमको मास्क में नजर आ रहे हैं तो आधे लोग ऐसे भी हैं जो मास्क नहीं लगाए हुए हैं तो यह निशित तौर पर सवाल भी खड़े करता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इक को बढ़ावा देने के लिए बही बी यह जो लगातार मुएगार इसमें divine करने को इसे मिर आहिए है लेकिन साबधानी बरतना भी हमारी और आपकी जिमेधारी है फिर उप्रशन कारी हो चाहें उनका समर्थन के लिया आये हुए लोगों की जिमेधारी सभी की है क्योंकि करोना यहां पर प्रशन कारी यह ठीद देखने वालों में में फर्क नहीं करता है अपने पराय में फर्क नहीं करता है लिहादा जरूरी है कि साफधानी बढ़ती जाए और पिलहाल किसान आंदोलन के दौरान आधे लोग तो वह साफधानी बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जो उस प्रोटोकॉल का यानि ABP News आपको रखे आगे